नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. इस वीडियो में हम बात करेंगे lal path lab कंपनी के बारे में। इस स्टॉक में जिस हिसाब से करेक्शन हो रहा है, आज बहुत सारा रिक्वेस्ट आया था जो कि ये स्टॉक में हमारा पोर्टफोलियो में है, हम इसको क्या करेंगे, सेल करके निकल जाएंगे, बाकी दूसरा स्टॉक में स्विच कर लेंगे या ये स्टॉक में बने रह सकते हैं, इसके बारे में काफ़ी सारा क्वेरी आया था। इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया हो चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप मेरे साथ में कनेक्ट होना चाहते हैं व्हाट्सअप ग्रुप में तो यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मैसेज करके आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे अगर आज हम बात करेंगे lal path lab में मार्केट तो रिकवरी हुआ है। आज के दिन में निफ्टी में अगर बात करेंगे 2.53% का बढ़िया सा तेजी देखने को मिला था, जो कि हमारा एक्सपेक्ट नहीं था कि इमीडिएटली ऐसे रिकवरी लेगा, लेकिन फिर भी मार्केट में बहुत अच्छा से यहाँ पे रिकवरी हुआ है। उसके साथ में मेरा पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक भी है जो कि आज मेरा उसमें टारगेट भी अचीव हुआ है। मैंने आपको वहाँ पे व्हाट्सएप कम्युनिटी में भी डाला था और मेरा ग्रुप में भी मैंने शेयर किया था। यहाँ पे देखिए, आज के दिन में मेरा एक स्टॉक से प्रॉफिट भी आया था, मैंने एक स्टॉक बाय भी किया उसी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करके। देखिए यहाँ पे मैंने फाइन ऑर्गेनिक्स लिया था। जब फाइन ऑर्गेनिक्स लिया था ना, उस टाइम पे भी बहुत सारा ये स्टॉक के बारे में नेगेटिविटी चल रहा था कि ये बहुत बेकार स्टॉक है, ये स्टॉक में तो काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है, हमारा प्राइस तो नहीं आ रहा है, हम लोग तो बाय करके इसमें फंस चुके हैं, ऐसे बहुत सारा कमेंट आप जाके भी देख सकते हैं। ठीक है, तो लेकिन फिर भी मुझे भरोसा था, मैंने अपना जो टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे मैंने लिया था, मुझे पता था कि यहाँ पे बढ़िया सा गेन हमें नज़र में आ सकता है कुछ आने वाले दिनों में, तो उसी हिसाब से मेरा आज टारगेट यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हुआ। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे अगर आएंगे आप, यहाँ पे बिल्कुल मैं आपको बता सकता हूँ। देखिए यहाँ पे मेरा टारगेट था, तो इस बेसिस पे मेरा ये टारगेट भी अचीव हो गया। ठीक है, यहाँ तक का मैंने टारगेट लेके चला था, ये टारगेट मेरा आज अचीव हो गया, तो इस हिसाब से मैंने प्रॉफिट बुकिंग करके निकल चुका हूँ। इसी बेसिस पे आप भी एक बढ़िया सा स्टॉक का अपना पोर्टफोलियो अगर रखे हुए हैं, फिर भी अगर आपको वो स्टॉक में नेगेटिव रिटर्न मिल रहा है, आप अपना बाय करने से पहले जिस टारगेट के बेस पे आपने बाय किया था तो उसी हिसाब से आपको भी, उस हिसाब से आपको उस कन्वेंशन के साथ में आपको स्टॉक होल्ड करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे 56% का गेन मिला 186 डेज में। मैं आपको क्या बोलता हूँ, 30% का गेन हम अगर हम एक्सपेक्ट रखते हैं ना, अगर 30% भी अचीव हो जाता है तो भी हमारे लिए वो बहुत बढ़िया ऐसा प्रॉफिट हो सकता है। ठीक है, अगर 30% का गेन होता है, ढाई साल में अपना पोर्टफोलियो 100% गेन हमें मिल सकता है। ये swing trade में ऐसा होता है, कोई एक स्टॉक में आपको 50% का गेन मिल जाएगा, कोई एक स्टॉक में आपको एक साल में भी 25% का गेन मिलेगा, लेकिन ओवरऑल जो एवरेज है वो एवरेज वो निकल ही जाएगा। ठीक है, आज के दिन में इसमें प्रॉफिट बुकिंग करके मैंने यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर में मैंने बाय किया, तो यहाँ पे भी मुझे एक 30% का गेन मिल सकता है, जो कि अगर मैक्सिमम एक साल भी लगे तो वो भी कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यहाँ पे इतना ज़्यादा ज़्यादा होगा भी नहीं, क्योंकि हिंदुस्तान यूनिलीवर एक बढ़िया सा ग्रुप है, बढ़िया सा कंपनी है, तो यहाँ पे बहुत जल्दी मेरा टारगेट अचीव हो सकता है। यहाँ पे आज के दिन में हम बात करेंगे, अभी मैं अपना मुद्दा से भी यहाँ पे हट गया, अभी हम बात करेंगे lal path lab के बारे में। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आज के दिन में यहाँ पे निफ्टी में रिकवरी आया है, लेकिन यहाँ पे रिकवरी बिल्कुल नहीं आया है। 0.62% का गिरावट देखने को मिला है, जो कि सिक्सटीन रुपीज़ का गिरावट। अगर आज के दिन में हम डिलीवरी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे four lakh sixty eight thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, तो यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली दो लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया, जो कि बढ़िया से डिलीवरी हम इसको मान सकते हैं, फोर्टी टू परसेंटेज का डिलीवरी है। तो यहाँ पे अगर हम फाइनेंशियली कंडीशन जाके देखते हैं, एक मिड कैप स्टॉक है, इक्कीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, तो इसका अगर पी की बात करेंगे फिफ्टी सेवन है। अगर स्टॉक का आरओसी के बारे, बारे में बात करेंगे, कंपनी का थर्टी फाइव परसेंटेज का आरओसी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, zero point zero three percentage का डेट है, जो कि ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे ऑल टाइम हाई का four thousand two hundred forty six है और स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है two thousand five hundred twenty one पे। ऑलमोस्ट यहाँ पे सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ का चीप वैल्यू, मतलब सस्ते भाव में ये स्टॉक मिल रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करेंगे यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में, तो यहाँ पे इस दिसंबर को 497 करोड़ का सेल्स हुआ है, तो लास्ट दिसंबर को यहाँ पे 452 करोड़ का सेल्स था। तो सेल्स में तो थोड़ा सा इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर की बात, क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे फ्लैट है। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट में, नेट प्रॉफिट में जरूर डिक्लाइन नजर आ रहा है। तो यहाँ पे नाइन्टी फाइव फोर करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट था, अभी 57 करोड़ का नेट प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट में बहुत बड़ा गिरावट नजर आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर लास्ट चार क्वार्टर में हम अगर प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में 367 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिला है। तो ये कंपनी एक Multibagger स्टॉक रहा है। काफ़ी दिन से अगर आपने ये स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में लिए होंगे तो आपको तो लॉस नहीं होगा। अगर तीन साल भी ये स्टॉक में किसी ने अपना पोर्टफोलियो में रखा है, थर्टी फाइव परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न दिया है। अगर पाँच साल भी किसी ने स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में रखा है, ट्वेंटी वन परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न दिया है। एक साल वाले को भी यहाँ पे नाइन परसेंटेज का रिटर्न मिला है। लेकिन अभी जिस हिसाब से स्टॉक में गिरावट हो रहा है तो अभी क्या करके चलना चाहिए वो बताओ, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे, यहाँ पे 55% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में यहाँ पे 25.45% का होल्डिंग है, जो कि एफआई ने थोड़ा सा स्टेक यहाँ पे सेल किया है, one point three one point three four percentage का स्टेक सेल किया है। तो यहाँ पे डीआई के पास में six point five seven percentage का होल्डिंग है, यहाँ पे पब्लिक के पास में ट्वेल्व परसेंटेज का होल्डिंग है। यहाँ पे लाइफ इंश्योरेंस ठीक है, तो इस हिसाब से यहाँ पे जो स्टेक इंक्रीज हुआ है आप आगे देख सकते हैं, यहाँ पे one point one two percentage यहाँ पे एल आई सी है, एल आई सी ने यहाँ पे बाइंग किया हुआ है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, जहाँ तक आ चुका है स्टॉक एक इंपॉर्टेंट लेवल तक आ चुका है, यहाँ पे काफ़ी करेक्शन हो चुका है। अगर हम बात करेंगे कितना परसेंटेज का करेक्शन हुआ है, परसेंटेज वाइज अगर चेक करेंगे तो ये स्टॉक में अराउंड फोर्टी परसेंटेज का करेक्शन आ चुका है। ठीक है, तो अभी क्या करना है, इतना बड़ा करेक्शन के साथ में हम बने रह सकते हैं या निकल जाना चाहिए, वो पहले हमें देखने की कोशिश करेंगे। जब हम देखेंगे तो यहाँ पे कोविड के टाइम पे कितना परसेंटेज का करेक्शन था ये स्टॉक में, अगर हम इसी हिसाब से देखेंगे कोविड के टाइम पे यहाँ पे एक थर्टी फाइव परसेंटेज का करेक्शन था, ठीक है। तो उसके बाद में अगर उससे पहले भी एक बार देखेंगे, यहाँ पे यहाँ पे देखेंगे कितना परसेंटेज का करेक्शन था। तो यहाँ पे अगर इसी हिसाब से देखते हैं, यहाँ पे एक ट्वेंटी सेवन परसेंटेज का करेक्शन था यहाँ पे। लेकिन जब उसका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितना परसेंटेज का करेक्शन था, यहाँ पे तो एक हैवी फॉल हुआ था। यहाँ पे बारह सौ पिचहत्तर से लेके स्टॉक यहाँ पे सेवन थर्टी तक आ चुका था, जो कि फोर्टी वन परसेंटेज का करेक्शन हुआ था। यहाँ पे forty one percent, forty two percentage का करेक्शन था। उसके बाद में अगर हम बात करेंगे अभी, उसके बाद में यहाँ पे एक थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स परसेंटेज का करेक्शन था। तो उसके बाद में यहाँ पे भी वही फोर्टी परसेंटेज का करेक्शन आ चुका है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अभी का मार्केट सिनारियो में भी वही फोर्टी परसेंट का करेक्शन आ चुका है। फ्रेंड्स, मुझे ऐसा लगता है अगर आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आप इमीडिएटली पैनिक मत कीजिए, बढ़िया सा कंपनी है, कोई आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसमें अगर आप बने रहेंगे तो आपको प्रॉफिट ज़रूर मिलेगा आगे आने वाले दिनों में, तो आपको बढ़िया सा प्रॉफिट मिल सकता है। ये बिजनेस कोई बंद होने वाला बिजनेस नहीं है। तो अभी कोई एक क्वार्टर में यहाँ पे एक्विजिशन भी हुआ है, तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट में इम्पैक्ट आ सकता है जरूर शॉर्ट टर्म में, लेकिन अगर आप चाहेंगे लॉन्ग टर्म में अगर ये स्टॉक में अपना पोर्टफोलियो में रखेंगे तो आपको बढ़िया सा गेन मिल सकता है। अगर आप इमीडिएट गेन चाहते हैं, अगर आप ये स्टॉक को आप लेके भी चलते हैं, अगर फिर भी अगर आप अगर सिक्स टू नाइन मंथ्स या तो फिर एक साल तक अगर अपना टाइम देते हैं तो यहाँ पे ऑल टाइम हाई बिल्कुल अचीव कर सकता है ये स्टॉक। तो इस हिसाब से आप अगर यहाँ से लेके यहाँ तक का अगर देखते हैं, यहाँ पे सिक्सटी सेवन परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है। अगर सिक्सटी सेवन परसेंट गेन के लिए आपको अगर डेढ़ साल भी लग जाए, एक साल से ज़्यादा भी लग जाए, तो बहुत बढ़िया सा गेन हो सकता है मेरे हिसाब से, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे फ्रेंड्स, आप आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह ले लीजिए, उस बेसिस पे आप आपको पोजीशन बनाना है। जो भी पोजीशन बनाना है आपको फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके करना है, क्योंकि अगर Stock Market में आप सीख समझकर अगर कोई भी स्टॉक में एंट्री लेते हैं तो Stock Market में इमीडिएट अगर किसी भी रीजन से, ग्लोबल की रीजन हो चाहे कुछ भी रीजन की वजह से सेंटीमेंट बिगड़ता है स्टॉक में, तो वहाँ पे आप होल्ड करने की आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। ये एक रीजन होता है। और दूसरी बात है, आपको कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करेंगे, आपका पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर कीजिए। हर एक स्टॉक में थ्री टू फाइव परसेंटेज का इन्वेस्टमेंट कीजिए, आपको इतना बड़ा रिस्क नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसलिए आप इस स्टॉक को अपना वॉच लिस्ट में जरूर रख सकते हैं। तो इस हिसाब से आप इस स्टॉक को अपना अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो होल्ड करके चल सकते हैं। तो इसमें अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं फ्रेंड्स, ये चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट एक वीडियो में।